जब तक सच जूते पहनता है, झूठ आदि दुनिया का चक्कर लगा लेता। विनाश काले विपरीत बुद्धि मुझे लगता है Rahul Gandhi के इसके ऊपर ये बिल्कुल स्टिक बैठती है। कांग्रेसी ऐसा क्यों करते हैं? उसके पीछे सीधा सीधा वोट की राजनीति है। हिंदुओं को गाली दो, मुस्लिम पोलराइज हो जाएंगे, आपके साथ खड़े हो जाएंगे। और हमारे हिंदू अपनी बेइज्जती के बावजूद कांग्रेस को वोट दे देंगे, कांग्रेस ऐसा मान के चलता। अगर विधानसभा वाइज विश्लेषण करते हैं तो आज भी भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस से आगे है। इस लोकसभा चुनाव का विश्लेषण विधानसभा के स्तर पे जाके करेंगे तो 44 विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी जीती, 42 में कांग्रेस जीती है, 4 पे आम आदमी पार्टी के सुशील गुप्ता। तो हम आज भी आगे हैं, पहली बात।
पंजाब केसरी में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। Praveen Atre मीडिया सेक्रेटरी Haryana के मुख्यमंत्री के हमारे साथ मौजूद हैं। अत्रे साहब, जिस प्रकार से Rahul Gandhi अपने शब्दों को विड्रा करने को तैयार नहीं है, बीजेपी कह रही है कि वो विड्रा करें, बीजेपी का अगला स्टेप क्या होगा?
विनाश काले विपरीत बुद्धि मुझे लगता है Rahul Gandhi के इसके ऊपर ये बिल्कुल स्टिक बैठती है। 2013 के अंदर सुशील कुमार शिंदे गृह मंत्री थे और उन्होंने महाराष्ट्र में हिंदुओं को आतंकवादी बताया था। और जिस वक्त भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा में इसका विरोध किया, इसके विरुद्ध आवाज उठाई, तो सुशील कुमार शिंदे को माफी मांगनी पड़ी थी। Rahul Gandhi जिस तरह से हिंदू धर्म का अपमान कर रहे हैं, हिंदुओं का अपमान कर रहे हैं, देखिए हमें समझना पड़ेगा कि कांग्रेस ऐसा क्यों करती है। Rahul Gandhi सीधा सीधा हिंदुओं को गाली देके मुसलमानों को पोलराइज करते हैं।
Rahul Gandhi तो कह रहे हैं कि उन्होंने आरएसएस और बीजेपी को कहा है, ना कि हिंदुओं को।
Rahul Gandhi के शब्द मैं आपको बता देता हूं जो उन्होंने बोले। उन्होंने कहा जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो हिंसक है। अब सभी हिंदू अपने आप को हिंदू कहते हैं भाई, तो स्पष्ट है उनके शब्दों में सीधा सीधा हिंदुओं के बारे में अपशब्द थे। लेकिन जब उनके साथियों ने उनको ये बात समझाई कि आपने जो बोला है वो गलत है, फिर वो बहानेबाजी जो आपको लगता है, वो जिस तरह की बहानेबाजी कर रहे हैं, जिस तरह से कांग्रेस के नेता बहानेबाजी कर रहे हैं, वो बहानेबाजी शुरू हो गई। Rahul Gandhi ऐसा क्यों करते हैं, कांग्रेस ऐसा क्यों करती है? 2010 के अंदर पी चिदम्बरम ने हिंदू, हिंदुओं के ऊपर सवाल उठाए थे, 2013 में सुशील कुमार शिंदे ने उठाए थे, दिग्विजय सिंह ने बाकायदा भगवा आतंकवाद ये शब्द नया गढ़ दिया था। कांग्रेसी ऐसा क्यों करते हैं? उसके पीछे सीधा सीधा वोट की राजनीति है। हिंदुओं को गाली दो, मुस्लिम पोलराइज हो जाएंगे, आपके साथ खड़े हो जाएंगे। और हमारे हिंदू अपनी बेइज्जती के बावजूद कांग्रेस को वोट दे देंगे, कांग्रेस ऐसा मान के चलती है। इसलिए इस तरह का शब्दों का प्रयोग कांग्रेस के द्वारा लगातार किया जाता है। और सबसे ज्यादा निंदनीय है वो कांग्रेस के नेता हैं जो Rahul Gandhi के इन अपशब्दों को डिफेंड कर रहे हैं, मीडिया में आके जिस तरह से डिफेंड करने का प्रयास कर रहे हैं। हमारी विरासत है, आप गुरु गोविंद सिंह जी को देखिए, महाराणा प्रताप जी के बारे में, शिवाजी महाराज के बारे में, जिन्होंने अपना परिवार तक न्यौछावर कर दिया धर्म की रक्षा के लिए।
लेकिन आज के हमारे कांग्रेसी नेता उस आदमी को डिफेंड करने खड़े हो गए जो हिंदू धर्म का अपमान करता है।
प्रवीण जी, जिस प्रकार से हाथरस की घटना हुई है तो एक हादसा निंदनीय भी है, वहां पर भीड़ नियंत्रण के लिए क्या पुलिस की चूक रही?
देखिए, जिस तरह की वो दुर्घटना है, बहुत ही दुखद है। जिन लोगों ने अपने परिजनों को खोया है उनके साथ हमारी सांत्वना है, हमारी हमदर्दी पूरी तरह उनके साथ है। जिस तरह की जानकारी मीडिया के जरिए प्राप्त हो रही है उससे तो एक चीज स्पष्ट है कि इतने बड़े आयोजन में जो निकासी द्वार था, बाहर जाने का जो रास्ता था, वो पर्याप्त नहीं था। मौसम जिस तरह से बहुत गर्मी, उमस और इतनी बड़ी संख्या को कंट्रोल करने के लिए जिस तरह की व्यवस्था उस संस्था के द्वारा की जानी चाहिए थी, जिस जो संस्था इस कार्यक्रम की आयोजक थी, उनके द्वारा भी कोताही बरती गई है। और मुझे ये कहने में भी किसी तरह का गुरेज नहीं है, कहीं ना कहीं पुलिस को भी अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए था। अगर उनके इलाके में इतना बड़ा आयोजन हो रहा है तो व्यवस्थाएं देखनी चाहिए थी।
प्रवीण जी, एक राजनीतिक सवाल भी आपसे लूंगा। जिस प्रकार से जब भूपिंदर सिंह हुड्डा सेकंड टर्म में मुख्यमंत्री थे, उसके बाद जब सरकार जाने वाली थी, या 2005 का जिक्र करूंगा ओम प्रकाश चौटाला जी का, तो उन्होंने भी जब लोकसभा और विधानसभा चुनावों में बहुत बरसाती घोषणाएं की थी। अब भी लगातार मुख्यमंत्री लगातार अलग-अलग वर्गों के लिए बहुत घोषणाएं कर रहे हैं। तो जो राजनीतिक समीक्षक हैं या कई विश्लेषण करते हैं, उन लोगों का कहना है कि इसको बीजेपी कैश कर पाए, कैसे कैश करेगी, इसकी रणनीति बीजेपी के पास क्या है?
देखिए, पहले तो आपने जिस तरह से तुलना की भूपेंद्र सिंह हुड्डा की, चौटाला साहब की भारतीय जनता पार्टी के साथ, नायब सिंह सैनी के साथ, मुझे लगता है कि तुलनात्मक रूप से दोनों एकदम अलग विषय हैं।
मैंने नहीं कि ये लोगों की जहन की बात है और राजनीतिक समीक्षकों की बात है।
इस तरह की समीक्षा कर रहे हैं उनको एक मेरा सुझाव भी है, वो पहले ये देखें कि हुड्डा ने 10 साल की जो सरकार चलाई थी उसने उसमें क्या-क्या काम किए थे, उसकी क्रेडिबिलिटी क्या थी, लोगों के अंदर उसकी स्वीकारोक्ति कितनी थी, जनता किस तरह से क्या उसको अपना मुख्यमंत्री एक्सेप्ट कर रही थी? कतई नहीं, क्योंकि वो 10 साल का जो कार्यकाल था वो Haryana के इतिहास का काला अध्याय है। उस वक्त सरकार केवल सत्ता के जो चहेते थे ना, जो सत्ता के नजदीक थे, उनके लिए सरकार होती थी। और आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब Haryana में बनी, पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने जो हमारा गरीब, शोषित, वंचित, उसका अधिकार उस तक पहुंचाया, सरकार को गरीब के दरवाजे तक पहुंचाया, तो ये एक्सेप्टेबिलिटी जो है इसमें बहुत बड़ा अंतर है। यही कारण था भूपेंद्र सिंह कुछ भी कहते रहे, जनता विश्वास नहीं करती, क्योंकि जनता पहले ही उनके कुशासन से परेशान थी। उनकी राजनीतिक जो कार्यशैली थी, जिस तरह से वो एक विशेष वर्ग की सरकार बन के रह गई थी, एक विशेष क्षेत्र की सरकार बन के रह गई थी, उस वक्त गरीब, शोषित, वंचित समाज को उसका हक नहीं मिलता था, नौकरियों की बंदरबाट होती थी, जिन लोगों की जेब में पैसा होता था, सिफारिश होती थी, उनको नौकरी मिल जाती थी।
वर्तमान में क्या है? बिना पर्ची बिना खर्ची योग्यता पे नौकरी मिल रही है। गरीब का बच्चा नौकरी प्राप्त कर रहा है अपनी योग्यता पे। ये जो बेसिक अंतर है, इस अंतर की वजह से जो मुख्यमंत्री Nayab Saini जो जनता से वायदा कर रहे हैं या जो योजनाएं लेके आ रहे हैं, ये जो योजनाओं की घोषणा कर रहे हैं, जनता उस पर विश्वास करती है क्योंकि हमने डिलीवर करके दिखाया।
पांच सीटें लोकसभा में बीजेपी के हाथ से गई, क्योंकि इससे पहले चुनावों में 2014 का जिक्र करें तो बीजेपी 10 की 10 सीटों पर थी। तो बीजेपी को और क्या इसमें आपको लगता है कि सुधार करने चाहिए?
देखिए, बड़ी बात मैं पहले आपको स्पष्ट कर दूं कि इस लोकसभा चुनाव में जो पांच सीटों के ऊपर हमारे विरोधी जीते हैं, आप एक चीज को ध्यान से देखिए, अगर विधानसभा वाइज विश्लेषण करते हैं तो आज भी भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस से आगे है। इस लोकसभा चुनाव का विश्लेषण विधानसभा के स्तर पे जाके करेंगे तो 44 विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी जीती, 42 में कांग्रेस जीती है, 4 पे आम आदमी पार्टी के सुशील गुप्ता। तो हम आज भी आगे हैं, पहली बात। दूसरी बात, हमारा जो वोट है वो हमें 2019 में जो विधानसभा में वोट मिला था उससे बहुत ज्यादा है इस चुनाव में। तीसरी जो आप जिसको आपको देखना चाहिए, मुझे लगता है जिस तरह का झूठ कांग्रेस ने इस चुनाव में बोला, जिस तरह से उन्होंने एक प्रचार किया आरक्षण खत्म हो जाएगा, संविधान खत्म हो जाएगा, और महिलाओं से एक झूठा वायदा किया कि हर साल हर महिलाओं को 1 लाख रुपया देंगे, हर महीने 9,250 महिलाओं के खाते में जमा करेंगे, ये जो इस तरह के झूठ बोले गए, कहीं ना कहीं उस झूठ की वजह से हमारे बहुत से मतदाता, मुझे ये कहने में संकोच नहीं है, वो कांग्रेस के झूठ से भ्रमित हुए। लेकिन ये इतना बड़ा झूठ था कि आरक्षण खत्म हो जाएगा, संविधान खत्म हो जाएगा, और ये झूठ वो पार्टी बोल रही थी जिन्होंने अपने सत्ता में रहते कई बार संविधान का अपमान किया, संविधान को पंगु किया, और जिनके पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू देश के मुख्यमंत्रियों को चिट्ठी लिख के आरक्षण के प्रति अपनी सोच के बारे में बता चुके थे। उन्होंने अपने पत्र में स्पष्ट कर दिया था कि वो आरक्षण विरोधी हैं। वो पार्टी अगर एक झूठ बोलती है, लेकिन वही गोएबल थे हिटलर के प्रचार मंत्री, उन्होंने एक बात कही थी कि अगर झूठ को बार बार बोलो सच लगने लगता है। अमेरिका के एक दार्शनिक थे, उन्होंने ये कहा था कि जब तक सच जूते पहनता है झूठ आदि दुनिया का चक्कर लगा लेता है। तो वो झूठ का प्रचार हुआ, उस झूठ की वजह से आ, कुछ वोट कांग्रेस की तरफ शिफ्ट हुआ, जिसकी वजह से उनके 5 उम्मीदवार जो है Haryana के अंदर जीत गए। लेकिन काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ा करती। जनता अब समझ चुकी है, महिलाएं अब पूछ रही हैं लाइए हमारा 1 लाख रुपया। कांग्रेस के दफ्तर के बाहर लाइनें लग रही हैं कि हमारा 1 लाख रुपया दो, आपने कहा था। वो जो खटाखट खटाखट Rahul Gandhi जी ने पैसा जमा करवाना था, तो वो खटाखट के इंतजार में बैठी है ना महिलाएं, तो पोल खुल गई है।
धन्यवाद। तो ये हैं Praveen Atre, जिन्होंने कई राजनीतिक विषयों और हाथरस की दुर्घटना के ऊपर खुलकर चर्चा की। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, Chandigarh.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।